स्टूडेंट, अब हम बात करेंगे Statement of the Problem या जिसे हम प्रॉब्लम स्टेटमेंट कहते हैं। प्रॉब्लम स्टेटमेंट जो है वो एक कंसाइज डिस्क्रिप्शन होती है आपके इशू की जो आप स्टडी करना चाहते हैं, यानी कि आप अपने फेलो रिसर्चर्स को कैसे बताएंगे कि आपकी रिसर्च क्या है, आप एवेलुएटर को कैसे बताएंगे कि आप क्या करना चाहते हैं, उसके लिए आपको प्रॉब्लम स्टेटमेंट लिखनी पड़ती है। और प्रॉब्लम स्टेटमेंट जो है वो आपका जो है उसमें आप ये कोशिश करते हैं कि आप समराइज़ करें कि इस इशू के ऊपर करंट सिचुएशन क्या है और उस करंट सिचुएशन में क्या रिसर्च गैप है। प्रॉब्लम स्टेटमेंट में ये बहुत ज़रूरी होता है कि हम अपने रिसर्च गैप के बारे में बात करें। जैसे कि अगर मैं बात करूं कि करंट जो पोस्ट पेंडेमिक सिचुएशन है, पेंडेमिक दुनिया से ख़त्म हो गया है या ख़त्म होने वाला है, तो उसके बाद की जो दुनिया है उसमें जो है जो फियर ऑफ वायरल डिजीज़ है क्या वो रहेगा कि या नहीं रहेगा, और लोगों के प्रिवेंटिव बिहेवियर क्या आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाएंगे तो या ये रहेंगे। तो इसके ऊपर है मैं पहले सारा जो और जो करंट लिटरेचर है, जो एग्जिस्टिंग लिटरेचर है उसको समराइज़ करके बताऊंगा और फिर उसके ऊपर बात करूंगा कि इसमें कौन सी ऐसी चीज़ है जिसके ऊपर बात नहीं हुई, जैसे कि preventive behaviour of youth, elderly people या प्रिवेंटिव बिहेवियर ऑफ वुमेन, इनके ऊपर स्पेसिफिकली जो है वो रिसर्च नहीं हुई। और फिर उसकी पॉसिबल इम्प्लीकेशंस क्या होंगी उस स्टडी की, कि जो मेरी स्टडी है ये कैसे पॉलिसी को इन्फॉर्म करेगी, कैसे एग्जिस्टिंग नॉलेज को इन्फॉर्म करेगी, इसके पोटेंशियल बेनिफिट्स क्या हो सकते हैं, ये हमने थोड़ा सा इसके ऊपर भी प्रॉब्लम स्टेटमेंट में बात करनी ज़रूरी होती है। तो प्रॉब्लम स्टेटमेंट जो है, जो अगर हम बात करें तो ये जो दो से तीन पेजेस की मैक्सिमम हो सकती है और ये कंसाइज डिस्क्रिप्शन होती है, इसलिए इससे ज़्यादा इसकी अगर लेंथ होगी तो वो एक अच्छी प्रॉब्लम स्टेटमेंट नहीं समझी जाएगी। अक्सर हमारे यहाँ ये समझा जाता है कि जब हम प्रॉब्लम स्टेटमेंट लिख रहे हैं तो हम एग्जिस्टिंग जो सिचुएशन है उसको बताते वक्त जो है दूसरों का काम है वो साइट नहीं करना चाहिए। ऐसा नहीं है, जब आप एक अच्छी प्रॉब्लम स्टेटमेंट लिखते हैं तो हम दूसरों का काम भी साइट करते हैं, उनके काम को एक्नॉलेज भी करते हैं। और एक ये हमारे यहाँ एक परसेप्शन है कि प्रॉब्लम स्टेटमेंट जो है वो एक पैराग्राफ होता है या वो दो पैराग्राफ होते हैं। ऐसा नहीं है। प्रॉब्लम स्टेटमेंट जो है उसमें रिसर्चर ने अपनी कंप्लीट बात करनी है कि हाँ वो जो इशू है जिसको जो वो स्टडी कर रहा है वो क्या है और उसको वो उसमें कौन सा रिसर्च गैप है जो फिल कर रहा है और उसके बाद उसकी पॉसिबल इम्प्लीकेशंस क्या हैं। तो ये ये नेचुरली भी एक पैराग्राफ में नहीं हो सकता, तो इसीलिए ये कहा जाता है कि एक अच्छी प्रॉब्लम स्टेटमेंट जो है वो आ, कम अज़ कम जो है एक से दो पेजेस की होती है और ये तीन पेजेस की भी हो सकती है।